तैतरीय उपनिषद ब्रह्मानन्दवल्ली नवम अनुवाक। इस मंत्र में परब्रह्म परमात्मा के परमानंद स्वरूप को जानने का फल बताया गया है। भाव यह है कि मन के सहित सभी इंद्रियाँ जहाँ से उसे न पाकर लौट आती हैं, जिस ब्रह्मानंद को जानने की इस मन और इंद्रियों की शक्ति नहीं है, परब्रह्म परमात्मा के उस आनंद को जानने वाला ज्ञानी महापुरुष कभी किसी से भय नहीं करता, वह सर्वथा निर्भय हो जाता है। इस प्रकार इस श्लोक का तात्पर्य है। इस वर्णन में यह बात कही गई है कि ज्ञानी महापुरुष को किसी प्रकार का शोक नहीं होता। भाव यह है कि परमात्मा को ऊपर बताए अनुसार जानने वाला विद्वान कभी इस प्रकार शोक नहीं करता कि क्यों मैंने श्रेष्ठ कर्मों का आचरण नहीं किया अथवा क्यों मैंने पाप कर्म किया। उसके मन में पुण्य कर्मों के फलस्वरूप उत्तम लोकों की प्राप्ति का लोभ नहीं होता और उसे पाप जनित नरक आदि का भय भी नहीं सताता। लोभ और भय जनित संताप से वह ऊँचा उठ जाता है। उक्त ज्ञानी महापुरुष आसक्ति पूर्वक किए हुए पुण्य और पाप दोनों प्रकार के कर्मों को जन्म मरण रूप संताप का हेतु समझकर उनके प्रति राग द्वेष से सर्वथा रहित हो जाता है और परमात्मा के चिंतन में संलग्न रहकर आत्मा की रक्षा करता है।